आज के इस एपिसोड में हम कंसीडर करने वाले हैं suzlon स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को लेकर के इतने सारे मल्टीपल न्यूज के बाद भी आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये स्टॉक क्यों नहीं बढ़ रहा है। इसका सबसे बड़ा कारण है ग्लोबल न्यूज का इम्पैक्ट होना, जिसके बाद निफ्टी और बैंक निफ्टी जैसे इंडेक्स तीन परसेंट और रिस्पेक्टिवली निफ्टी दो परसेंट के आसपास की गिरावट में है, फिर भी ये स्टॉक दो परसेंट के ऊपर तेजी ट्रेंड करते हुए दिख रहा है। इसका एक इंडिकेशन है कि ये स्टॉक यहाँ से श्योरली बाउंस बैक करते हुए दिखेगा। तो I strongly recommend कि अर्ली प्रॉफिट बुकिंग करने की गलती नहीं करें। हमने देखा कि 22-23 फरवरी के आसपास का न्यूज़ था जहां गवर्नमेंट ने एक साइन डील किया था, suzlon डेवलप करेगी लगभग 2000 मेगावाट पावर कच्छ और सौराष्ट्र रीजन के आसपास। उसके बाद ही हमने देखा कि लगभग 4000 करोड़ डेट को कम करने के लिए लोन कंपनी को मिल रही है वो आरईसी और आईआरईडीए से। तो फंडामेंटली बहुत ही पॉजिटिव न्यूज इस स्टॉक के आते हुए दिख रहे हैं। और जितने भी प्ले, प्लेटफॉर्म बेस्ड कंपनियां और पावर सेक्टर, चाहे वो रिन्यूएबल हो, विंड एनर्जी हो, पावर एनर्जी हो, सारे स्टॉक अच्छे से आज के इस गिरावट में भी ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। सारे स्टॉक पॉजिटिव में ट्रेड हो रहे हैं। तो पर्सनली मेरा रिकमेंडेशन होगा कि इस स्टॉक में पोजीशन बनाए रखे और बुकिंग करने की गलती तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। शॉर्ट टर्म टारगेट इस स्टॉक का विद इन थ्री मंथ आपको ट्वेंटी प्लस का टारगेट श्योरली दिखेगा और लॉन्ग टर्म में हंड्रेड प्लस तक के टारगेट को अचीव करने के लिए ये स्टॉक दमखम रखता है, जहां फंडामेंटली टोटली चेंज होते हुए दिख रहा है, जहां लॉस मेकिंग कंपनी थी वहां से प्रॉफिटेबल होते हुए दिख रही है और धीरे धीरे जब इस कंपनी का डेट कम हो जाएगा तो श्योरली फिफ्टी का मिनिमम टारगेट तो आपको देखने को मिलने ही वाला है।